बागे स्वर में एक युवक ने जूला पुल से उफंती सर्यों नदी में चलांग लगा दी देखते ही देखते वो बहने लगा जल पुलिस ने टायर आदी डाल कर उसे बचाने की कोशिश की लेकिन उनकी आँखों से वो ओजल हो गया रविवार को बागनाद मंदिर से 29 खेत की तरफ जाने वाले जूला पुल से 32 वर्षिय पवन पुत्र भगतराम निवासी ट्रामा सेंटर जीतनगर ने चलांग लगा दी उसे आसपास के लोगों ने देखा भी लेकिन सर्यू के उफान में किसी को जाने की हिम्मत नहीं हुई लोगों ने इसकी सूचना दमकल विवाग को दी सूचना के बाद दमकल करमी जल पुलिस उसे ढूटने में लग गए SDRF आदिटी में नदी को खंगाल रही है लेकिन अभी तक वो नहीं मिल सका है नदी में बहने वाले योग के दो बच्चे हैं घटना के बाद उनके स्वजनों का रो रो कर बुरा हाल है उत्राखन की ब्रेकिंग न्यूज के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद